हेलो प्यारे बच्चों, मैं डॉक्टर श्रीकांत व्यास आप लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल ई स्कूल में। आज हम B.Com फर्स्ट ईयर के लिए एक और क्वेश्चन लेके आए हैं। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि Discrete Series में मैं आपको Mean, Mode, Median तीनों एक साथ कैसे कैलकुलेट करते हैं ये आपको आज सिखाऊंगा। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आप सबसे पहले हेडिंग मैं आपको सारी एक एक करके लेता हूं ताकि आपको एकदम सब्जेक्ट में लेके चल सकूं। तो देखिए, Business Statistics जो हमारा टॉपिक है उसमें हम चल रहे हैं और Business Statistics में चैप्टर नंबर नाइन है स्टैटिकल एवरेज, हमारा जो चैप्टर है उसका नाम हो गया। आज हम कैलकुलेट करने वाले हैं Mean, Mode और Median तीनों, और उसमें भी हम कौन सी सीरीज करेंगे, खंडित श्रेणी यानी Discrete Series। Discrete Series क्या होती है वो भी यहाँ पे हमने लिखा है, व्हेन केवल एक्स और एफ, यानी किसी भी प्रश्न में जब एक्स हो और एफ हो, ये दो चीज़ें दे रखी हों तो उसका मतलब वो Discrete Series होती है, खंडित श्रेणी होती है। और उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, तो आज हम एक साथ एक्स बार, एम और जेड तीनों कैसे कैलकुलेट होते हैं वो इसके अंतर्गत सीखेंगे। आपको मैं बता दूं, इससे पहले जो हमारे लगातार स्टैटिस्टिक्स के बहुत सारे वीडियो हैं वो हमारी प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट, जब आप ई स्कूल की प्लेलिस्ट खोलेंगे तो उसमें Business Statistics लिखा होगा, उसमें सारे वीडियो क्रम से दे रखे हैं। कोई भी विद्यार्थी जो आज पहली बार वीडियो देख रहा है तो उसके लिए मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप पीछे से सारे वीडियो देखते हुए चलेंगे तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ पूरा कंप्लीट कोर्स आप वीडियो के माध्यम से कर पाएंगे। चलिए आज स्टार्ट करते हैं Discrete Series का क्वेश्चन, है ना, और उसकी पहचान करते हैं। सबसे पहले आप देखें, ये हमारा क्वेश्चन हमारे सामने है, calculate Mean, Mode and Median, ये तीन चीज़ें अपने को कैलकुलेट करनी है। तो इसमें आप देखें हमारे पास दिया हुआ है नंबर ऑफ फ्लावर्स और नंबर ऑफ प्लांट्स, ठीक है। तो नंबर ऑफ फ्लावर और नंबर ऑफ प्लांट्स जो है उसमें आपके नंबर ऑफ फ्लावर्स जो हैं यानी फूलों की संख्या पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह, ठीक है। प्लांट्स यानी कितने पौधे लगे हुए हैं, ये डबल एस है तो आपको एक काटना है, ध्यान रख लेना। तो प्लांट्स में आपके ten, eighteen, twenty, thirty, fifteen, eight और सेवन दे रखे हैं। अब अपने को कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहली चीज़ बच्चों, इसमें एक चीज़ आपको याद रखनी है कि कई बार बच्चे इस बात में कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई नंबर ऑफ फ्लावर्स जो हैं वो एफ है या नंबर ऑफ प्लांट्स जो हैं वो एफ है। तो मैं बहुत स्पष्ट बता दूं, इसकी पहचान का तरीका ये होता है, जो क्रम में लगातार चल रहे हैं वो एक्स होता है, क्लियर? और जो प्लांट्स है वो आप देखिए वो हो जाएगा एफ, यानी एक्स की पहचान जब आप कर लेते हो तो दूसरा एफ हो जाता है, या उसका उल्टा कर दें एफ की पहचान कर लेते हो तो दूसरा एक्स हो जाता है। तो आप देखिए ये सीक्वेंस में चल रहा है, इसलिए ये हो गया एक्स और ये हो गया एफ। एक्स और एफ होना ये पहचान देता है कि ये Discrete Series है। और Discrete Series में आज हम सॉल्व करेंगे एक्स बार, एम और जेड। ओके, तैयार हैं बच्चों? स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ये आपके सॉल्यूशन का पार्ट हम यहाँ से शुरू करते हैं। मैंने जो क्वेश्चन था पहले आपके आ, ये हॉरिजेंटल फॉर्म में था, उसको मैंने अब वर्टिकल फॉर्म में लिख लिया, यानी खड़े क्रम में लिख लिया है। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहली चीज़ आपको दो ही कॉलम बनाने हैं, ज़्यादा कॉलम नहीं बनाने हैं। एक्स जो है वो अपने को प्रश्न में दे रखा था, इसलिए उसको बनाने की आवश्यकता नहीं है, है ना। और एफ है ये भी हमें प्रश्न में दे रखा था, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें एफ एक्स और सी एफ कैलकुलेट करना है। एफ एक्स हम इसलिए कैलकुलेट कर रहे हैं क्योंकि हमें मीन कैलकुलेट करना है। मीन के लिए हमें एफ एक्स की आवश्यकता होती है। तो एफ एक्स का मतलब होता है एफ और एक्स की गुणा करना। तो इन दोनों की अपने को मल्टीप्लाई करनी है। तो आप मल्टीप्लाई करें, देखिए जल्दी से, पाँच इंटू दस कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। छः इंटू अट्ठारह आपके हो जाएगा एक सौ आठ। उसके बाद में सात इंटू बीस हो जाएगा एक सौ चालीस। आठ इंटू तीस हो जाएगा दो सौ चालीस। नौ इंटू पंद्रह आपके हो जाएगा एक सौ पैंतीस। और दस इंटू आठ हो जाएगा अस्सी। और उसके बाद में ग्यारह इंटू सात हो जाएगा सेवेंटी सेवन। कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों, आप कैलकुलेटर, मैंने आपसे कहा B.Com के स्टूडेंट्स के लिए कैलकुलेटर अलाउड होता है, तो ये आप सारी चीज़ें कैलकुलेटर के माध्यम से कर सकते हैं। अब इसकी टोटल लगा लेते हैं तो वो टोटल आपके आती है सात सौ चालीस। ये टोटल किसकी हो गई, ये सिग्मा एफ एक्स हो गया। क्या हो जाता है ये, sigma F X. Sigma F आपके जो टोटल है वो मैं आपको बता देता हूँ, इसकी टोटल एक सौ आठ है, ये कहलाता है सिग्मा एफ। क्लियर। अब अपने को बनाना है सी एफ। सी एफ मैंने आपको बता रखा है, जब हम फ्रीक्वेंसी को लगातार जोड़ते जाते हैं एक के बाद एक तो उसे सी एफ कहा जाता है। तो आप देखें सबसे पहले तो दस आ जाएगा, दस में अठारह जोड़ेंगे तो आपके अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस में बीस जोड़ेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस में आपके तीस जोड़ेंगे तो सेवेंटी एट अठहत्तर हो जाएगा, उसके बाद में आपके पंद्रह जोड़ेंगे तो नाइन्टी थ्री हो जाएगा, उसमें हम आठ जोड़ेंगे तो एक सौ एक हो जाएगा और एक सौ एक में सात जोड़ेंगे तो एक सौ आठ हो जाएगा। ये फ्रीक्वेंसी की टोटल इसके बराबर ही होगी क्योंकि सी एफ का मतलब फ्रीक्वेंसी की टोटल ही होता है।
ये प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को दोनों कॉलम बनाने समझ में आ गए हैं, एक एफ एक्स का बनाना है और एक सी एफ का बनाना है। क्लियर? अब हम आगे बढ़ते हैं, मैं आप लोगों को बताता हूँ कि किस तरीके से हमें एक्स बार, एम और जेड लेने हैं। तो सबसे पहले मैं एक्स बार लेता हूँ, तो यहाँ पे नंबर वन जो अपनी कैलकुलेशन है वो हो जाएगी एक्स बार, जिसका मतलब होता है मीन। और मीन का फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिख देता हूँ sigma F X upon sigma F. ये इतना ही फॉर्मूला होता है, ज़्यादा लंबा चौड़ा काम ही नहीं है, आप इसको आराम से याद कर सकते हो। पहले मैंने आपको करा रखा है इसलिए वैसे भी कोई दिक्कत नहीं आनी है। तो सिग्मा एफ एक्स के लिए हमारे पास सिग्मा एफ एक्स ये रहा 740 और इसमें डिवाइड अपने को करना है सिग्मा एफ से ये रहा 108। तो इससे आप जब डिवाइड करेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ इसका आंसर आता है 6.85। ये आपके आंसर हो गया। ये आंसर किसका हो गया? एक्स बार का, यानी नंबर ऑफ मीन फ्लावर्स जो है वो हो गया 6.85। क्लियर प्यारे बच्चों? अब हम आते हैं नेक्स्ट, एक्स बार के बाद में हम नंबर दो पे ले लेते हैं मोड। मोड का मतलब हो गया जेड। तो जेड के लिए बहुत सिंपल है इसकी कैलकुलेशन। इंडिविजुअल सीरीज और Discrete Series में कोई कैलकुलेशन होती नहीं है। हमें सिर्फ ये देखना है कि सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी कौन सी है। ध्यान से सुने, सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी। तो आप देखिए फ्रिक्वेंसी का कॉलम ये रहा, इसमें सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी कौन है? तीस है, है ना सबसे बड़ी फ्रिक्वेंसी। आप देख लें बाकी सारी इससे छोटी हैं। तो इस फ्रिक्वेंसी के जो सामने संख्या है वो आपकी z होती है। बस इतना ही करना है और कुछ नहीं है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे z is equal to eight. यहाँ पे विशेष जो ध्यान रखने वाली बात यह है, आंसर जो होता है वो हमेशा x में होता है। किसमें होता है? X में। ये बात ध्यान रखनी है। क्लियर? चलो अब इसके बाद में हम थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। तो इसमें आपके याद क्या रखना था, जो सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी मैं यहाँ पे लिख दूं आप कहें तो, जो सबसे बड़ी F है उसके सामने वाला X ही Z होगा। बस ये जो बात हमने अभी समझी वो मैंने यहाँ पे लिख दी है। तो x बार हो गया, z हो गया, यानी मीन हो गया, मोड हो गया। अब नंबर तीन पे हम ले लेते हैं आपके Median. तो m मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, नंबर तीन कैलकुलेशन हमारी आएगी Median.
जिसका सिंबल होता है एम। तो एम कैलकुलेट करने के लिए हमें सबसे पहले जो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी वो होगी स्मॉल एम। स्मॉल एम का फॉर्मूला होता है n plus one upon two T H. Clear? तो अब आपके एम जो है यानी स्मॉल एम है, उसमें एन का मतलब फ्रीक्वेंसी की टोटल से होता है। यहाँ पे ये आपको याद रखना पड़ेगा, एन का मतलब किससे होता है? सिग्मा एफ से। तो 108 ये तो हो गया एन प्लस एक बट्टे दो। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो 109 बट्टे दो आएगा, जिसका मतलब आधा हो जाता है, यानी 54.5 टी एच। ये टी एच शब्द हम इसलिए लगाते हैं ताकि अपने को याद रहे ये आंसर नहीं है, ये आंसर नहीं है। आंसर कहाँ आएगा? ये जो 54.5 है ना, उसको हमें सी एफ में ढूंढना है। 54.5 को सी एफ में देखेंगे, ओके, तथा इससे जस्ट बड़ी सी एफ के सामने वाला एक्स ही एम होगा। कितना आसान है आप देखें। अब आप इस लाइन को समझ लें कैसे होगा। तो सबसे पहले 54.5 से जस्ट बड़ी सी एफ कौन सी है, मैं इसको रेड लाइन से ले लेता हूँ। तो ये आप देखें 64 पॉइंट, 54.5 से जस्ट बड़ी सी एफ कौन सी है। तो आप देखो फिफ्टी, फोर्टी एट जो है वो तो छोटी हो गई चौपन से, और इठहत्तर जो है वो जस्ट बड़ी हो गई। तो इस ये जो सी एफ है ना, इसके सामने एक्स कौन है, इसके सामने जो एक्स है, ये एक्स जो होता है वो आपके एम हो जाएगा, Median हो जाएगा। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो मैं अब इसको आगे लेता हूँ, आपको लिख के दिखाता हूँ यहाँ पे। तो आप देखें हमने जो लिखा है यहाँ पे, उस बात को आप यहाँ पे देखें। हमने यही लिखा था 54 को सी एफ में देखेंगे, देख लिया, तथा इससे जस्ट बड़ी सी एफ कौन सी है, तो वो हमने कहा 78। 78 के सामने वाला एक्स ही, जो सामने एक्स था यानी 8 था, वो एम होगा, यानी एम बराबर कितना आ जाएगा, m is equal to eight. ये आपका आंसर हो गया। आप देखें आज का जो हमारा प्रश्न था उसमें हमने एक्स बार, एम और जेड तीनों एक साथ Discrete series में सीखे। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, कुछ बच्चे जो इससे वीडियो के माध्यम से पढ़ रहे हैं वो मेरे को व्हाट्सएप करते हैं कि देखो सर हमने इसको पूरा कॉपी में सॉल्व भी करा वापस इसको, तो मुझे अच्छा लगा और ये अच्छा तरीका है। जो भी आप वीडियो देखते हैं उस क्वेश्चन को वापस कॉपी में जब नोट कर लेते हैं तो एक तरीके से आपका रजिस्टर तैयार होता जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे से समझ में आया है। यदि अच्छे से समझ में आया हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिख के मुझे सूचित करें। कुछ और नहीं लिखते हैं तो एटलीस्ट अपना नाम ही लिख दिया करें, तो मुझे पता रहेगा कौन इसको देख रहा है। ठीक है प्यारे बच्चों, thank you very much, bye.